अगर आप अपनी टेक्निकल एनालिसिस को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो आप हमारे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने मॉर्निंग में ही आपको finnifty, banknifty के और निफ्टी के हमने आपको इंपॉर्टेंट लेवल्स बता दिए थे। और आपको यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी हमने आपको बत-, आगे वीडियो में हमने आपको बताया कि बयालीस आठ सौ का हमारा इंपॉर्टेंट सपोर्ट था, जिसके ऊपर अगर मार्केट ने सपोर्ट लेकर हमारी वहाँ से अप साइड गई थी, then हमने आपको उसी के बेसिस पर अपनी एक कॉल पोजीशन यहाँ पर दी थी। आप यहाँ पर देख सकते हैं वो हमारी कितनी ज़्यादा जैकपॉट थी। और उसके बाद हमने भी अपने प्रीमियम ग्रुप पे एक कॉल दी थी finnifty की, जो कि हमारी यहाँ से फिर से जैकपॉट थी। तो यानी जो कुछ भी हमारा बन रहा होता है वो हम आपको अपडेट कर देते हैं। यहाँ पर हमने आपको बता दिया था कि 19,050 का ही finnifty ने सपोर्ट लिया है, यहाँ पर 18,100 का और banknifty ने बयालीस आठ सौ का। और इसके बाद के नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हमने आपको बता दिए थे कि 18,217 है, देन 18,267 है निफ्टी के। ये दोनों ही लेवल्स आज हमारे अचीव हुए थे। और finnifty की भी बात करें तो 19,300 देन 366 का ये हमने आपको लेवल्स बता दिए थे। ये दोनों लेवल्स भी हमारे आज अचीव हुए थे। और उसके बेसिस पर ही आप यहाँ देखें तो हमने फिर से अपनी एक कॉल पोजीशन अपनी दी थी, जिस पे हमने फिर से अपना जैकपॉट लिया था। और यहाँ पर हमने आपको डार्क क्लाउड पैटर्न बताया था finnifty में, और banknifty में भी हमने आपको बेयरिश एनगल्फिंग पैटर्न बताया था। लेकिन हमने आपको यह भी बताया था कि पैटर्न तभी फॉलो होते हैं जब उन कैंडल्स का लो ब्रेक होता है। अगर बियरिश है तो लो ब्रेक होना चाहिए, अगर हमारा वो बुलिश पैटर्न है तो उसका हाई ब्रेक होना चाहिए। तो ये जो पैटर्न बने थे इनमें से किसी का भी लो ब्रेक नहीं हुआ था, यानी ये हमारे इनएक्टिवेट फिर हो चुके थे। और फिर हमने आपको बताया था कि अगर यहाँ पर कंसोलिडेट हमारी finnifty और banknifty यहाँ पर हो रही है, अगर इनका हाई ब्रेक हुआ तो देन या लो ब्रेक हुआ तो देन आपको फिर से एंट्री लेनी है। तो उसके बेसिस पर हमने भी फिर से देन से यहाँ पर एंट्री ली थी banknifty में जब अपनी कंसोलिडेशन का ब्रेक हुआ था। तो यानी जो कुछ भी मार्केट आवर्स के दौरान बन रहा था वो सब कुछ हम आपको अपडेट कर देते हैं। तो आप भी हमारे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। Hello guys, welcome back to my YouTube channel trading with Priyanka kashyap. I hope आज आपने finnifty में और banknifty में और निफ्टी में ट्रेड करके अपना काफ़ी सारा प्रॉफिट कमाया होगा, क्योंकि कल की जो हमने आपको स्ट्रेटेजी बताई थी अपनी, यानी हमने आपको जो banknifty, निफ्टी और finnifty के तीनों के हमने आपको इंपॉर्टेंट लेवल्स बताए थे और हमने आपको बताया था कि वीकली टाइम फ्रेम पर हमारे सब में बियरिश पैटर्न बने हुए हैं। लेकिन आपको हमने ये भी कहा था कि जो हमारा डो जोन्स है और साथ के साथ हमारा जो उसका फ्यूचर है, यानी ग्लोबल मार्केट जो थी वो हमारी पॉजिटिव थी। हमने आपको ये बताया था कि वो 500 प्लस हमारी चल रही है। तो हमने आपको बताया था कि मार्केट हमारी जो है यहाँ से गैप अप ओपनिंग हो सकती है, लेकिन ये बियरिश पैटर्न भी हमारे बने हुए थे तीनों तीनों इंडेक्सेस में, यानी finnifty, banknifty और निफ्टी में। और हमने आपको बताया कि जब तक इन कैंडलों का लो ब्रेक नहीं होगा तब तक मार्केट में आपको पुट पोजीशन नहीं बनानी है। ये चीज़ हमने आपको क्लियरली अपनी तीनों ही वीडियो में बताया था।
और आपके लिए जब तक मार्केट इसके अप साइड रहेगी तो आपको कॉल पोजीशन बनानी है, लेकिन आपको यहाँ से अपने हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट्स हमने आपको कहा था कि आप अपने कैप्चर करके चल सकते हैं finnifty निफ, banknifty में भी, लेकिन finnifty और निफ्टी में आप अपने फिफ्टी फिफ्टी पॉइंट्स का एवरेज लगाकर आप अपनी ट्रेड को कर सकते हैं। लेकिन जो सबसे ज़्यादा मार्केट हमारी अप साइड जाएगी वो तो इसके जो ये शूटिंग स्टार के हमारे पैटर्न बने हैं वीकली टाइम फ्रेम पर, जब इनका ब्रेक होगा तो मार्केट अप साइड जाएगी। I hope आपने वो हमारी वीडियो को देखकर आज मार्केट में डेफिनेटली प्रॉफिट कमाया होगा। तो चलिए फिर अब ये देखते हैं कि हमने आपको जो लेवल्स बताए थे मंडे के लिए, क्या वो लेवल्स आज उन लेवल्स ने वर्क किया। और दूसरा हम ये देखेंगे कि आज आपकी ट्रेड कहाँ पर बन सकती थी और कल के लिए हमारे finnifty के कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स होंगे जिससे हम finnifty को कल अपनी जैकपॉट फिर से बना सकते हैं, जैसा कि हमने आज बनाया था। जैसा कि आप देख सकते हैं ये हमारा 15 मिनट का चार्ट है। तो हमने आपको फ्राइडे को बताया था कि जो मार्केट का हमारा रजिस्टेंस है वो हमारा यहाँ पर 19,051 का, देन 19,105 का, देन 19,187 का, देन 260 का और देन 300 का। ये हमने आपको फ्राइडे को अपने लेवल्स बताए थे और हमने आपको अपनी स्ट्रेटेजी भी समझाई थी कि अगर मार्केट अपने प्रीवियस डे के लो को ब्रेक करती है तो देन आपको एक पुट पोजीशन बनानी होती है, और जब प्रीवियस डे के हाई को ब्रेक करती है तो देन आपको एक कॉल पोजीशन बनानी होती है। और हमने आपको ये भी बताया था कि अगर मार्केट इन लेवल्स का सपोर्ट लेकर, यानी मार्केट अगर गैप अप ओपनिंग होती है तो इनका सपोर्ट लेकर मार्केट हमारी अप साइड जा सकती है। लेकिन मार्केट में जो हमने सेलिंग बताई थी आपको वो इस लेवल के डाउन साइड बनाई थी, क्योंकि फिर हमारा जो वीकली में पैटर्न बना हुआ था शूटिंग स्टार का वो हमारा एक्टिव होने वाला था। लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मार्केट ने आज ये जो हमने लेवल बताया था 19,051 का, यहीं से मार्केट ने सपोर्ट लेकर अपना एक अपसाइड मूव दिया था। और मार्केट का जो ये इम्पोर्टेंट हमारा रजिस्टेंस था उस दिन का 19,105 का, ये भी मार्केट ने ब्रेक किया था। तो आपको यहाँ से अपनी एक कॉल पोजीशन बनाकर चलनी थी जब मार्केट ने अपने इन दोनों लेवल्स का ब्रेक किया था। अगर आपने यहाँ पर अपनी ट्रेड नहीं बनाई होगी तो हमने आपको एक स्ट्रेटेजी भी बताई हुई है कि अगर हमारी फर्स्ट फाइव मिनट की कैंडल अपने अपनी पहले वाली कैंडल के हाई को ब्रेक कर देती है तो देन आपको फिर से अपनी कॉल पोजीशन को बनाकर चलना होता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ से अगर आपने ट्रेड बनाई होती तो आपको कितना ज़्यादा प्रॉफिट होता, और हमने भी इसी के बेसिस पर अपनी ट्रेड बनाई थी। अगर आप यहाँ से ट्रेड नहीं लेते तो हमने आपको ये लेवल भी बताया हुआ है कि आफ्टर रिटेस्ट आपके लिए एक सेफ एंट्री है, तो यहाँ से भी आप अपनी कॉल पोजीशन को बनाकर चल सकते थे। उसके बाद की बात करें तो मार्केट हमारी सारा दिन फिर ओवरऑल यहाँ पर हमारी मार्केट कंसोलिडेट थी।
आई होप आपने अपने इन लेवल्स की मार्केट में आज ट्रेड करके अपना प्रॉफिट कमाया होगा। और banknifty में भी हमने आपको इसी तरीके से ट्रेड बताई हुई है, अपनी अपनी स्ट्रेटजी हमने आपको बताई हुई है। तो यहाँ पर हमने आपको अपने telegram channel पर भी बता दिया था कि 19,367 का लेवल हमारा नेक्स्ट रेजिस्टेंस होगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि मार्केट ऑलमोस्ट हमारे इसी लेवल को मार्केट ने टच किया है। चलिए फिर अब ये देखते हैं कि कल के लिए हमारे कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स होंगे जिनके ऊपर हम ट्रेड करके अपना प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो सबसे पहले हमारे लिए जो रजिस्टेंस होगा वो होगा हमारा यहाँ पर 19,351 का। ये आपके लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस रहने वाला है, क्योंकि मार्केट ने आज जो हाई लगाया है वो ऑलमोस्ट इसी लेवल के पास ही लगाया है। तो ये लेवल आपके लिए इम्पोर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि क्लोजिंग तो मार्केट ने इसके डाउन साइड दी है, यानी जो हमारा फ्राइडे का हाई था, आप यहाँ पर ध्यान से समझिए, जो मार्केट हमारा फ्राइडे का हाई था मार्केट ने उसके ऊपर जाने की कोशिश तो की है, बट मार्केट ने थोड़े से ही यहाँ पर मार्केट फिर हमारी ओवरऑल सारा दिन कंसोलिडेट थी इस लेवल के अपसाइड, यानी मार्केट जो थी हमारी सारा दिन यहाँ पर फिर 50 पॉइंट्स के बीच में ही मार्केट रेंज बाउंड हमारी रही थी। तो ये लेवल अगर मार्केट कल को इन दोनों लेवल्स का ब्रेक करती है, यानी मार्केट अगर इसके अप साइड निकलती है फ्लैट ओपनिंग देने के बाद, तो देन आपको कॉल साइड एंट्री लेनी है। अगर फ्लैट ओपनिंग होने के बाद इसके डाउन साइड निकलती है तो देन आपको फिर अब से अपनी पुट पोजीशन को बनाकर चलना है। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। तो नेक्स्ट अगर मार्केट इसके अप साइड निकलेगी यानी three nineteen thousand three hundred fifty two के, तो देन हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट रजिस्टेंस होगा वो होगा हमारा यहाँ पर 19,480 का। ये आपके लिए फिर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा। और देन हमारे लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस होगा 19,463 का। ये आपके लिए नेक्स्ट रेजिस्टेंस होगा। अगर फिर उसके एक और रेजिस्टेंस की बात करें तो वो है हमारा यहाँ पर 19,500। अगर मार्केट इसका भी ब्रेक कर देती है, अगर ज़्यादा गैप अप ओपनिंग होने के बाद अगर मार्केट इस लेवल का ब्रेक कर देती है, तो देन आपको मार्केट में फिर कॉल पोजीशन बनाने की आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी, यानी मार्केट में हमारा फिर अपसाइड मार्केट जा सकती है हमारी, क्योंकि जो हमारा फिर वीकली में पैटर्न बना हुआ है वो फिर इनवैलिड हो जाएगा, फिर उस पैटर्न का कोई मतलब नहीं रहेगा। तो देन फिर आपको मार्केट में फिर अपसाइड मूवमेंट नज़र आएगा, फिर मार्केट अपने न्यू हाई लगाएगी। आई होप आपको अपने अपसाइड के लेवल्स अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर मार्केट यहाँ से गैप अप ओपनिंग होती है 100 पॉइंट या 50 पॉइंट, तो आपको वेट करना है किसी प्राइस एक्शन के बनने का, यानी इन लेवल्स तक आने का आपको फिर वेट करना है, यानी अपने प्रीवियस डे के हाई तक। देन आपको फिर से यहाँ पर अपनी कॉल पोजीशन को बनाकर चलना है। आई होप आपको ये चीज़ अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं अपने सपोर्ट की। तो हमारे लिए जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट होने वाला है यहाँ पर हमारा होगा ये 19,200 यहाँ पर 97 का, ये आपके लिए अपना मेन सपोर्ट यहाँ पर रहेगा, क्योंकि मार्केट आज ऑलमोस्ट हमारी हाफ सेशन के बाद, हाफ सेशन से भी पहले ही मार्केट इन दोनों लेवल्स के बीच में रेंज बाउंड हुई है, तो ये आपके लिए कल को मेन सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा। अगर उसके बाद हमारे लिए जो मेन सपोर्ट होगा वो 19,100 यहाँ पर ninety sorry two nineteen thousand two hundred यहाँ पर फोर्टी सेवन का रहने वाला है। ये आपके लिए नेक्स्ट सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा कल को। अगर नेक्स्ट लेवल की बात करें तो वो है हमारा यहाँ पर nineteen thousand one hundred ninety one का, थोड़ा पास ही है बट इम्पॉर्टेंट है ये आपके लिए सपोर्ट। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर उसके बाद की बात करें तो हमारे लिए इम्पोर्टेंट होगा सपोर्ट 19,100 का लेवल, ये आपके लिए नेक्स्ट सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा। और देन हमारे लिए है 19,050 का, जो कि आज का हमारा लो भी है। अगर मार्केट अपने लो को ब्रेक करती है, यानी अगर गैप डाउन ओपनिंग देती है और फिर अपने आज के लो को ब्रेक करती है, तो देन आपको फिर से पुट पोजीशन बनाने का मौका मिलेगा, फिर मार्केट में हमारी देन अगेन से अगेन सेलिंग आएगी। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी, आपको प्रीवियस डे के हाई पर और प्राइस एक्शन के बनने पर आपको किस तरह से अपनी ट्रेड को लेना है। अब बात करते हैं अपनी banknifty की। अब banknifty के लिए हमारे कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स होंगे कल के लिए जिनके ऊपर हम ट्रेड करके अपना प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो यहाँ की भी बात करें तो हमने आपको जो इम्पोर्टेंट लेवल बताया था वो था हमारा 42,800 का। आप देख सकते हैं कि मार्केट ने आज यहीं से ही सपोर्ट लेकर अपना अपसाइड कितना अच्छा मूव दिया था, तो हमने भी इसी मूव पर अपनी आज ट्रेड ली थी, क्योंकि आपको पता है कि ये जो 42,800 का हमारा लेवल है ये बहुत टाइम से इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह हमारा एक्ट कर रहा था। और उससे पहले भी बात करें तो मार्केट में ये लेवल हमारे लिए पहले सपोर्ट की तरह एक्ट कर चुका है। तो आज भी मार्केट ने जब इस डे इसका लेवल का यहाँ से सपोर्ट लिया तो देन हमने मार्केट में हमें अपसाइड एक अपॉर्चुनिटी मिली, जिसके बेसिस पर हमने मार्केट में आज अपना प्रॉफिट कमाया था। क्योंकि हमारे कुछ लेवल्स होते हैं जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, सपोर्ट और रजिस्टेंस। अगर वहाँ से मार्केट मॉर्निंग में ही अपने फाइव मिनट में वहीं का सपोर्ट लेकर या वहीं का रजिस्टेंस लेकर मार्केट अप साइड या डाउन साइड जाती है तो आपको नेक्स्ट फाइव मिनट की कैंडल पर आप अपनी ट्रेड को लेकर चल सकते हैं। ये हमारी स्ट्रेटेजी होती है। तो आई होप आपने भी आज इस तरीके से अपना प्रॉफिट कमाया होगा। तो चलिए फिर अब इसके भी अगर हम रजिस्टेंस की बात करें तो हमारे लिए जो फर्स्ट रजिस्टेंस होगा वो होगा 43,300 यहाँ पर 37 का, क्योंकि मार्केट ने आज जो हाई लगाया है वो ऑलमोस्ट हमारा इसी लेवल के पास लगाया, यानी 43,337 आपके लिए फर्स्ट रजिस्टेंस की तरह एक्ट करने वाला है, क्योंकि मार्केट ने जो क्लोजिंग दी है वो ऑलमोस्ट इस लेवल के डाउन साइड ही दी है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रजिस्टेंस होगा। देन हमारे लिए इंपॉर्टेंट रजिस्टेंस होगा 43,509 का, ये आपके लिए नेक्स्ट रजिस्टेंस रहने वाला है।
अगर मार्केट फ्लैट ओपन होती है और अपने इस लेवल का ब्रेक करती है, यानी जहां पर मार्केट आज हमारी कंसोलिडेट थी, अगर इस रेंज का ब्रेक करती है या इसका यहाँ पर मार्केट सपोर्ट लेती है, यहाँ पर अगर मार्केट ने इसका यहाँ पर इस ये हमारी रेंज है और देन मार्केट अगर इसका सपोर्ट लेती है इस रेंज का, देन फिर से प्राइस ऑफ एक्शन बनाती है, तो देन आपको अपनी फिर से अपनी कॉल पोजीशन को बनाकर चलना है। और नेक्स्ट हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट लेवल होगा वो होगा हमारा यहाँ पर 43,600 का। ये आपके लिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा। और उसके बाद है हमारा यहाँ पर 43,738 का। अगर मार्केट इस लेवल को भी ब्रेक कर देती है, यानी अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग देने के बाद अगर इस लेवल का ब्रेक करती है, तो देन फिर मार्केट में हमारा जो वीकली टाइम फ्रेम का पैटर्न हमारा बना हुआ है, डार्क क्लाउड पैटर्न हमारा जो बना हुआ है, फिर हमारा वो इनएक्टिवेट हो जाएगा और देन फिर मार्केट में हंड्रेड परसेंट अपसाइड मूव आएगा। अब बात करते हैं अपने सपोर्ट की, तो हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट होगा वो होगा हमारा यहाँ पर 43,207 का, क्योंकि आपको पता है आज मार्केट ने जो हमारी इसी लेवल के बीच में कंसोलिडेट हुई है, इन दो लेवल के बीच में। और देन हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट होगा वो होगा 43,332 का। ये आपके लिए नेक्स्ट सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा। अगर एक और अपने सपोर्ट की बात करें तो हमारे लिए वो होगा यहाँ पर 42,700 यहाँ पर 81 का, क्योंकि मार्केट ने आज जो लो बनाया है वो ऑलमोस्ट इसी लेवल के पास बनाया है। अगर मार्केट अपने प्रीवियस डे के हाई को ब्रेक करती है तो देन आपको कॉल पोजीशन बनानी है। अगर प्रीवियस डे के लो को ब्रेक करती है तो देन आपको पुट पोजीशन बनानी होती है। अगर मार्केट कुछ ज़्यादा ही गैप अप ओपनिंग होती है या गैप डाउन ओपनिंग होती है। आई होप आपको अपने ये लेवल्स अच्छे से समझ में आ गए होंगे कि आपको किस तरीके से ट्रेड लेना है।